दोस्तों नमस्कार। मैं अनिल मोर्या, ऐूद्या से हूँ और आज आया हूं मैं गोंड़ा और ये चाचा जी से मिलने के लिए और उनको कुस प्रॉबलम थी काफी दिनों से तो मैं राम् सहय चाचा जी और मुहमेदली चाचा जी के माध्यम से इनके पास आया था तो देखते हैं कि क्या दिक्कत थी इनको बच्चे को चाचा जी आपका शुब नाम क्या है शमी उल्ला शमी उल्ला निमास्तान कहां पड़ता है आपका पथार और आगे कुछ थाना तरफ गंजिला गोंडा अच्छा तो यह आपका कौन है यह पोता है तो क्या दिक्कत थी इसना पहले थोड़ा-थोड़ा मुह का बंद होने लगा हाथ-पैर ठाइट होने लगा उसके बाद एक वैक किसका हाथ-पैर ठाइट हो गया जैसे को जुका जब जूब जुक जाए तहां जुका रहा है आप से जुकावे सही सिधा करें तब सिधा हुए अपने हाथ पैर नहीं चला पाता है तो इसका इलाज और कहां कहां करवाए थे आप यहां से लखनव से लएके गोरपुर फैजाबाद तक कराएं हमें कोई प्रब्लम नहीं निकला उसका उसका कोई समधान नहीं निकला तो कितने दिन से दिक्कत थी बच्चे को यह लगभाग दो साल हो गए अच्छा तो इसके बाद में फिर आप जो है एक बार फैजाबाद आये थे हमारे हां है ना यह राम सहय चाचा जी और यह मुहमाद दली चाचा जी चाचा जी कहांगे आ और मैं धन्यवाद दोंगा दोनों चाचा लोगों का कि आपकी वजह से बच्चे को बहुत बढ़ियां जो है रिस्पांस मिला हुआ है तो अभी क्या लग रहा है कि बच्चे में जो है अराम है अराम है अब हाथ पर उठा लेते हैं ना मूह नहीं खुलता था मूह भी बा निगल जाता था अंदर अंगुली से लेकिन आप चम्मा से चाव लोग अगयरा देदे तो अपने बूत खाए अचा हाथ उठा लेते हो अरे वाँ पैर अरे वाँ उठाए लाँ अच्छा आप भी उड़ लेते हो अच्छा पहले यह सब कुछ नहीं कर बाते थे ना है ना चाचा जी रिस्पांस बढ़ियां मिल रहा है तो आप जिसे आप कुछ और कहना चाहेंगे लोगों के लिए कि लोगों को इसको यूज करना चाहिए कैसे क्या करना बिर्कुल कहेंगे हम अपना समाधान देंगे कि हमको अराम मिलता है चलिए अभी लगबग कितना दिन रहा था लेकिन अब हाथ पैर उठाने लगा है मुझे खोलने लगा है और संकेश से बहुत सारी चीज़े बताता भी है और इश्वर करें कि आगे चल करके इसको और रिस्पांस मिलेगा और नेस्ट रिस्पांस के लिए फिर से मैं आप लोगों को वीडियो दिखाऊंगा इसे के साथ मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ साथियो नमस्कार